Hello and welcome to chapter number 6 of class 10. आज हम पढ़ेंगे chapter 6 class 10 special English, जिसका नाम है Two Gentlemen of Verona. क्या क्या होगा देखते हैं, देखते हैं, देखते हैं। पहले इंट्रोडक्शन ले लो उस स्टोरी का। This is a story of two boys who choose hard life at a very tender age. ये जो कहानी है ये दो बॉयज की है जिन्होंने बहुत ही कठोर जीवन बिताना शुरू कर दिया, बहुत ही छोटी सी, टेंडर मतलब यहाँ पे होगा छोटी सी उम्र से। They have a sister who is afflicted with tuberculosis. बहुत बेकार खबर, उनकी जो बहन है उसको क्या हो गई है, tuberculosis. She is admitted into a in a hospital, वो हॉस्पिटल में एडमिट है। The two young boys do a variety of work to earn money for the treatment of their sister. ये जो दो लड़के हैं, ये जो लड़की के भाई हैं, ये बहुत सारा काम करते हैं ताकि इन्हें पैसा मिले और वो ट्रीटमेंट कर सके उनकी बहन का। Their sacrifice and devotion to the cause is really praiseworthy and inspiring as well. Their sacrifice, उनका जो त्याग है ये बहुत ज़्यादा महान है। किसके लिए? उनकी सिस्टर के लिए, जो वो इलाज के लिए पैसा लगा रहे हैं इतनी छोटी सी उम्र के होके भी, ये प्रेजवर्ती है, काबिले तारीफ है। एंड इंस्पायरिंग, इंस्पायरिंग मतलब ये प्रेरणा भी देता है कि कोई के मन में किसी के लिए अच्छा हो तो वो क्या नहीं कर सकता। शुरू करते हैं हमारा chapter Two Gentlemen of Verona summary in English. Once the travellers were driving, बात ध्यान से सुनना क्या क्या हो रहा है, बहुत ध्यान से देखना। Once the travellers were driving through the foothills of the Alps, mountain है, बड़े बड़े पर्वत हैं, वहां पे ट्रेवलर्स, यानी यहाँ पे मैं ट्रेवलर्स ना बोल के उनको टूरिस्ट बोल सकता हूं कि ये मुसाफिर लोग हैं जो घूमने के लिए आ रहे हैं। Two small boys stop them, दो छोटे छोटे बच्चों ने उनको रोका, मुसाफिर है, गाड़ी में है, कार में है। They were selling wild strawberries. एक एक शब्द यहाँ पे मैं आपको बताऊं बहुत गौर करने का है, नहीं तो आपको कंफ्यूजन हो सकता है। मैं बताऊंगा एकदम डीप में ले जाके, ऐसा मेरे को लग रहा है। They were selling wild strawberries on the outskirts of Verona. Verona city के वहां पे वो लोग बेच रहे थे वाइल्ड स्ट्रॉबेरीज। यहाँ पे स्ट्रॉबेरी की एडजेक्टिव याद रखना वाइल्ड है।
जंगली है मतलब ये उन्होंने खरीदी नहीं है। ये इंपॉर्टेंट बात है, ये कहीं नहीं समझ में आएगी आपको, ये दिमाग से समझो। ये जो वाइल्ड स्ट्रॉबेरीज है ये उन्होंने फ्री में जंगल जाके तोड़ी है। They are not selling fruit strawberries, means the one which we get in the market. जो मार्केट में ये लोग बेचते थे वो पैसे से खरीद के लाते हैं, वो कोई तोड़ के नहीं लाते। ये वाइल्ड स्ट्रॉबेरीज है, फ्री की स्ट्रॉबेरी है, परिश्रम का पैसा है, तोड़ने की मेहनत है, ठीक है। The driver asked the traveller not to buy fruits from them. बहुत बड़ी खबर, जो मालिक है वो ड्राइवर और मालिक है, मतलब गाड़ी का मालिक है और ड्राइवर है। ड्राइवर बोलता है साहब इनके पास से स्ट्रॉबेरीज मत लो। गाड़ी का मालिक लेने को तैयार हुआ, बोले लाओ स्ट्रॉबेरीज दो, तो ये बोलता है ड्राइवर बोले मत लो। क्यों मत लो? They could buy fruits much better in Verona. बोले ये तो अपन बाहर ही हैं, अभी शहर के अंदर जाएँगे वरोना में तो और अच्छे अच्छे फ्रूट्स हमको मिल सकते हैं। The boy had tangled hair and dark earnest eyes with brown skin. अब देखो क्या बोल रहा है, टेंगल्ड हेयर उलझे बाल हैं, डार्क अर्नेस्ट आई एकदम काली पर सच्ची आँखें हैं, बोलते ना डार्क सर्कल आ गए, ब्राउन स्किन यानी बेचारे गरीब लग रहे हैं। The boys were brothers, दोनों जो लड़के थे वो भाई भाई थे। Their names were Nicola and Jacopo. क्या नाम था? Nicola and Jacopo. The travellers came out of the hotel next morning. जो ट्रेवलर्स थे, यानी मुसाफिर थे, वो होटल के बाहर आए अगली सुबह। They saw the two boys again. देखो ध्यान से, पहले जब वो कार में थे तब इन्होंने रोका दोनों ने और बोले सर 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 हमारी स्ट्रॉबेरीज ले लो वाइल्ड वाली। ड्राइवर बोलता अरे मत लो मत लो मत लो मत लो मत लो मत लो। क्यों? तो बोले शहर में इससे अच्छी मिलेगी। और ये कहाँ तुम बोले कैसे लड़के हैं, बाल देखो इनके उलझे हैं, कपड़े देखो ऐसे भद्दे हैं, और क्या बोले इनकी आँखें देखो एकदम काली है, ये गरीब है, इनसे लेने की जरूरत नहीं। अब वो आ गए होटल में। अगली सुबह उन्होंने यही दो लड़कों को फिर से देखा। They were cleaning shoes, polish कर रहे हैं, शूज पॉलिश कर रहे हैं। Nicola told them that they various job, दोनों के नाम बताए थे निकोला एंड जकोपो। तो निकोला बोलता है कि various job to earn a living, बोले हम तरह तरह के काम करते हैं रोजी का कमाने के लिए, जीविका चलाने के लिए। समटाइम्स they टुक, समटाइम्स मतलब कई बार, they took the visitors through the town to show them places. कई बार तो बोले हम ये जो विजिटर्स होते हैं उनको लेके जाते हैं शहर घुमाने के लिए, उनके पसंद की चीजें उनको दिखाते हैं। Both the brothers proved very useful to the travellers.
बोथ द ब्रदर्स, ये दोनों जो भाई हैं ये बहुत काम के लगे किसको, मुसाफिर को। ट्रैवलर्स मतलब पैसे वाला आदमी है, उसको तो बस भाई नया है ना, अजनबी है वो, उसको तो पता ही नहीं कहाँ क्या है, तो ये उसके लिए बहुत काम क्या है, ये बता देंगे सर यहाँ चाय है, यहाँ कॉफ़ी है, यहाँ कोल्ड ड्रिंक है, यहाँ ये मिलेगा, वहाँ वो मिलेगा। They did every work with great interest and competence. और ऐसा नहीं कि वो फालतू काम करते हैं, जो भी काम काम जो भी करते हैं बहुत लगन के साथ, ईमानदारी के साथ और योग्यता के साथ उसको करते हैं। कॉम्पिटेंस मतलब योग्यता होता है। यहां तक चैप्टर समझ में आया? मैं इसका, मैं इसका फोटोग्राफिक वर्जन भी लाऊंगा नेक्स्ट वाले से, आ, कोशिश करूंगा मैं, अभी तो नहीं बोलता हूं, पर आपको जब एसएसटी और साइंस पढ़ाऊंगा I will try my best to give you a picturisation. यहाँ पे मैं मेरे तरफ से ड्रॉ करूंगा, पिक्चराइजेशन नहीं, मेरे तरफ से ड्रॉ करूंगा। दो लड़के हैं, बोलो कितने लड़के हैं? दो लड़के हैं। ये दो लड़के क्या करते हैं, एक की कार को रोकते हैं और क्या बोलते हैं, सर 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 हमारी स्ट्रॉबेरी ले लो। तो ये ड्राइवर बोलता नहीं नहीं, बोले इससे अच्छी स्ट्रॉबेरी मिल जाएगी, इनसे लेने की जरूरत नहीं। तो बोलते कोई बात नहीं। अगली सुबह नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है, उनको बहुत गजब के वो दो लड़के दिखते हैं। अब वो क्या कर रहे हैं, शू पॉलिश कर रहे हैं। दो पिक्चर देख लो, यहाँ पे कार रोकी, बोले स्ट्रॉबेरी ले लो। फिर एक पिक्चर देख लो, बोले क्या कर रहे हैं, शू पॉलिश कर रहे हैं। बोले हम बहुत सारे काम करते हैं, जो भी आप बोलोगे हम आपको करके दे देंगे। The traveller saw the two brother selling newspaper one night. अब समझो यहाँ पे एक एक चीज काम की है। देखो फ्री में काम कर रहे हैं, वाइल्ड स्ट्रॉबेरी बेच रहे हैं, जंगल से तोड़ के ला रहे हैं और बेच रहे हैं, मेहनत का पैसा। लोगों को उनकी पसंद की जगह दिखा रहे हैं, फिर मेहनत का पैसा। न्यूज़पेपर भी कब बेच रहे हैं, रात को। रात को कई बार क्या होता है, न्यूज़पेपर जब बच जाता है लोग फ्री में दे देते हैं कि यार ये मेरे से नहीं बिका रख लो। और कई बार आपको तो बायर मिल जाएगा, बोलेंगे साहब ले लो सस्ते में दे देंगे, कुछ भी करके कैसा भी करके फ्री की चीज़ों से भी वो हम पैसा कमा सकते हैं अगर हम परिश्रम करने को तैयार हो तो। न्यूज़पेपर कब लेते हैं ये, रात को। निकोला वॉज डेडली टायर्ड, बहुत जम के थक गया वो। They were waiting for the arrival of the last bus. इतना थकने के बाद भी वो आखिरी बस का इंतजार कर रहे हैं। They could sell all their papers when it arrived. जैसे ही बस आएगी लोगों को वो पूरा पेपर बेच देंगे। The narrator was highly impressed by their hard work. Narrator बड़ा खुश हुआ, बोले यार इनको गजब का काम कर रहे हैं। He asked them if they needed anything from him. और वो नरेटर से पूछते हैं बताओ आपको हमसे कुछ चाहिए। Jacopo inform him that they used to go to the town of Poletta every Sunday.
और वो बोलता है कि हम हर संडे के दिन शहर जाते हैं। He wish that the narrator should take them there in his car. वो चाहता है कि नरेटर, भाई हमने आपका इतनी मदद की, आपको यहाँ पे घुमाया फिराया, तो आप हमारी कार में हमको लेके चलो और जहाँ पे भी हमको जाना है। It was at a distance of 30 kilometres from there. बोले यहाँ से 30 किलोमीटर की दूरी पर है। The narrator agree to drive them out himself. Narrator बोलता है अरे मैं ही लेके चलता हूँ, ड्राइवर को भी ले जाने की जरूरत नहीं, मैं ही तुमको लेके चलता हूँ। कितने किलोमीटर? 30 किलोमीटर कार में चलो। The next afternoon they reach a tiny village. It was set high upon a hillock. पहाड़ पे उनका छोटा सा गांव है। The car stop at a large red roof villa and both the brother got down. Car रुकती है, रेड रूफ विला, लाल कलर की छत है, बहुत बड़ा सा विला है, और वो दोनों उतरते हैं। They ask narrator to go to the cafe and have a drink. बोले आप जाओ कैफे में और चाय coffee P low. They would return in an hour. हमको एक घंटा लग जाएगा यहां से आते आते। The narrator followed them after a few minutes. He rang the bell. Narrator उनके पीछे पीछे गया। कहानी समझो, कहानी समझो, बहुत जल्दी समझ में आएगी। बोलो दो लड़के हैं, यही है, यही है Two Gentlemen of Verona, जो आप टाइटल देख रहे हो ना, ये दो ही लड़कों की बात है। इन्होंने, इसका नाम है नकोला एंड झकोपा। तो नकोला और झकोपा ने कार रोकी, बोले क्या ले लो, वाइल्ड बेरीज। तो ड्राइवर बोलता नहीं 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 नहीं, इनसे नहीं लेना, आगे अच्छी मिल जाएगी। अगले दिन वो क्या कर रहे हैं, शू पॉलिश कर रहे हैं। तो ऑथर बोलता है, राइटर नरेटर बोले क्या क्या काम कर लेते हो? बोले हम सब कर लेते हैं। लीविंग, जीविका चलाने के लिए हम कुछ भी कर लेते हैं, लोगों को जगह दिखाते हैं, ये दिखाते हैं, हम आपका भी बहुत सारा काम कर देंगे और खूब अच्छे से करते हैं। बोले क्या चाहते हो? तो बोले सर हमको ये ना 30 किलोमीटर हमारा गांव है, वहां लेके चलो, हम चाहते हैं आप हमको आपकी कार से लेके चलो। तो बोले चलो ठीक है, मैं ही लेके चलता हूँ, ड्राइवर की भी जरूरत नहीं, मैं ही तुम्हारे लिए 30 किलोमीटर गाड़ी चलाऊंगा। अब जब जाते हैं तो वो कहाँ रोकते हैं, लाल कलर की रूफ में, अच्छा बड़े से विला पे। और वो क्या बोलते हैं, बोले आप एक काम करो, कैफे है यहाँ पे, आप कॉफ़ी वगैरह पी लो, हमको एक घंटा लग जाएगा आते आते। पर ऑथर कैफे नहीं जाता, इनके पीछे पीछे जाता है और वो बेल बजाता है। एक नर्स आती है जो डोर खोलती है हॉस्पिटल का। The narrator saw through a glass that the two little boys were talking eagerly to a girl in bed.
अब देखो ये दोनों लड़के कहाँ जाते हैं, दोनों लड़के एक लड़की के पास जाते हैं और जो बिस्तर पे है और उससे बात करते हैं। Her resemblance with them indicate that she was their sister. और उनकी बातों से ऐसा लगता है कि ये लड़की उनकी कौन है, सिस्टर है। The nurse told the narrator that, अब ये नर्स पूरी कहानी बताती है, Nicola and Jacopo and their sister Lucia, तीनों के याद, नाम याद हो जाएँगे। बोलो लड़के का नाम निकोला एंड जकोपो। आप अपने मन से बोलो, मैं अपने को सरल करके बोल रहा हूँ, निकोला जकोपा। हालाँकि इसको अगर आप एकदम एग्जैक्ट बोलोगे तो it's Nicola, it's Nicola and it's Jacopo and it's Lucia. Nicola, Jacopo and Lucia belong to a cultured family. Nurse बताती है, बोले सर, नरेटर सर, ये तीनों दो भाई एक बहन बहुत अच्छे परिवार को बिलोंग करते थे। बिलोंग ईडी पास की बात हो गई। Their father was killed in war. बहुत बड़ी खबर, नर्स बता रही है कि इन बच्चों के पिता को वार में मारा गया। They suffered a lot in winter, ठंड में उनको बहुत दिक्कत जाती है। The boys join the resistance movement. Resistance मतलब उनने कहा कि हम इसके लिए लड़ने को तैयार हैं। They return after the war, जब युद्ध खत्म हुआ तो वो खत्म मतलब वार, वार के बाद आए। Was over and there was peace. They found that their sister was suffering for tuberculosis of the spine. बाद में उनको पता चला कि उनकी बहन को ट्यूबरक्लोसिस हो गया है रीढ़ में। They brought her to the hospital an year ago. और कब, कब लाए अस्पताल में? आज से एक साल पहले। They have been making payments regularly. और तो और इतनी बड़ी बात कि ये दोनों बच्चे हर हफ्ते पैसा लाके दे रहे हैं। And they hope that their sister will recover and walk and sing again. उनको पूरी उम्मीद है, होप मतलब उम्मीद है कि उनकी जो सिस्टर है वो रिकवर भी हो जाएगी, चलने भी लगेगी और गाने भी लगेगी। The narrator drove the boys back. Narrator ने बच्चों को वापस लाया। दर्दीली कहानी है, मैं समझाने की कोशिश करता हूं और सुनो ध्यान से। नरेटर है, नरेटर घूमने आता है, मुसाफिर है, टूरिस्ट है। ये दोनों बच्चे बोलते हैं सर ये हमारी वाइल्ड बेरीज ले लो। बोले नहीं, ड्राइवर बोलता मत लो, बाहर अच्छी मिल जाएगी, ठीक है बोले। फिर दूसरे दिन जब वो होटल से बाहर आता है तो देखता है कि ये बच्चे शू पॉलिश कर रहे हैं, तो जाता है बात करता है। क्यों? क्योंकि बहुत ईमानदार बच्चे थे, बहुत मासूम बच्चे थे, बहुत प्यारे बच्चे थे, छोटे से बच्चे थे, या अट्रैक्ट हो जाता है उनके से। तो बात करता है तो बताते हैं, बोले हम सब करते हैं। फिर बोले हमको लेके चलो, हमारे को एक जगह जाना है तीस किलोमीटर, तो लेके जाता है। नर्स ये ड्राइवर की नर्स या ऑथर को पूरी कहानी बताती है। बोले एक साल से दे रहे हैं और बड़ी बात कि इनके पिताजी क्या थे, सिंगर थे और बहुत अच्छे परिवार से थे, पर वार ने इनका काम लगा दिया। बोले पर ये लोग एक साल से बराबर पैसा दे रहे हैं और ये सोचते हैं कि फिर से उनकी बच्ची चलने लगेगी। The narrator drove the boy back, लेके आया वापस। He did not reveal to them that he came to know about their plight. समझना, रिवेल का मतलब होता बताना, जो आपको पता है वो बात बताना। ऑथर ने सब बात जान ली पर बताया नहीं कि तुम्हारी दुख भरी दास्तां मुझे पता चल गई है। But his heart was touched deeply by their devotion to a noble cause. Author ने भले इनकी दास्तां के बारे में इनको बताया नहीं, पर ऑथर का दिल भर आया था कि देखो दोनों लड़के कितनी मेहनत कर रहे हैं और कितना नेक काम कर रहे हैं। अब तो हिंदी में एकदम फटाक से हो जाएगा। बोलो, एक समय यात्री वही एल्प्स पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में गाड़ी द्वारा निकले, एल्प्स माउंटेन है वहां पे निकले। दो छोटे लड़कों ने उन्हें रोक लिया। सीमा पर जंगली बेर बेच रहे थे, स्ट्रॉबेरीज मतलब यहाँ पे बेर बोल रहे हैं। चालक ने यात्रियों से कहा कि उन्हें फल नहीं खरीदें। चालक मतलब ड्राइवर, ड्राइवर ने कहा कि बोले इनसे फल लेने की जरूरत नहीं, Verona में अधिक सस्ते दाम पर फल खरीद सकते हैं। बच्चों के बाल उलझे हुए थे, आंखें काली और उत्सुक थी और भूरी चमड़ी थी, वही brown skin dark earnest eye. सगे भाई थे, एक का नाम था निकोला जैकोपो, निकोला जैकोपो। अगली प्रातः बाहर निकले, होटल के बाहर निकले, दोबारा मिले, जूते साफ कर रहे थे। निकोला ने बताया कि अपनी जीविका के लिए वो कई धंधे करते हैं। पर्यटक को नगर में ले जाकर उनके रोचक खाते हैं, मतलब रोचक खाते हैं मतलब जो जो उनको जगह अच्छी लगती है वो दिखाते हैं, दी है वो दिखाते हैं, दिखाते हैं। वदाना बालक उन पर्यटका के लिए अत्यधिक हितकर साबित हुए, उनके लिए पर्यटकों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित हुए। रुचि से महान सामर्थ्य के साथ करते थे। यात्रियों ने दोनों भाई को अगली प्रातः होटल के बाहर निकला, विभिन्न धंधे में काम करते थे, सिद्धकर हुए, रुचि और महान सामर्थ्य साबित करते थे। दोनों भाई को समाचार पत्र बेचते देखा। एक दिन उसने क्या देखा, दोनों यात्रियों को समाचार पत्र बेचते देखा। निकोला पूर्ण रूप से थका हुआ था, वे आखिरी बस के आने का इंतजार कर रहे थे। उसके आने पर वे सारे समाचार पत्र बेच सकते थे। वक्ता उनके कठोर परिश्रम से अत्यधिक प्रभावित हुआ। उसने उनसे पूछा कि क्या उन, उस, क्या उन्हें उससे कुछ चाहिए। जैकोपा ने उसे बताया कि प्रति रविवार वे पोलेटा नामक नगर में जाते हैं। वह चाहता था कि वक्ता उन्हें उनकी अपनी कार में ले जाए। वह वहां से 30 किलोमीटर की दूरी पर था।
बोले तुम बताओ मैं क्या करूं तुम्हारे लिए? तो बोले हमारे से तीस किलोमीटर की दूरी पे गांव है, वहां हमको लेके चलना। सहमत हो गया, स्वयं कार चलाकर उन्हें ले गया। दोपहर के बाद एक छोटे से गांव में पूछे, ऊंची पहाड़ी पर स्थित था, विशाल लाल छत वाले ग्राम गृह के सामने कार रुक गई। दोनों भाई नीचे उतर गए। उन्होंने कहा कि कैफे में जाकर जलपान ग्रहण करें, एक घंटे में लौट आएंगे। कुछ मिनटों बाद उनके पीछे पीछे गया, घंटी बजाई, एक प्रशिक्षित नर्स आई। कौन आई? एक प्रशिक्षित नर्स आई। कौन आई? एक प्रशिक्षित नर्स आई। उसने अस्पताल का दरवाजा खोला। वक्ता ने अंदर देखा तो पलंग पर एक लड़की के साथ वो दोनों भाई बातें कर रहे थे। उनके साथ शक्ल मिलने से यह संकेत मिला कि वह उनकी बहन थी। शक्ल मिली तो समझ गए कि लड़की इनकी क्या है, बहन है। नर्स ने वक्ता से कहा कि निकोला जकोपा और उनकी बहन लूसिया एक सुखद और सुसंस्कृत परिवार से संबंधित हैं। युद्ध में उनके पिता मारे गए, सर्दी में उन्होंने बेहद कष्ट उठाए, लड़के विरोध आंदोलन में शामिल हो गए, युद्ध की समाप्ति पर लौटे। जब शांति हो गई उन्हें पता लगा कि उनकी बहन रीढ़ की ट्यूबरक्लोसिस ऑफ स्पाइन से पीड़ित है। एक वर्ष पहले अस्पताल ले आए, नियमित भुगतान कर रहे हैं और वे उम्मीद करते हैं कि ठीक होकर दोबारा चलेगी, गाना गाएगी। फिर वो उनको कार में वापस बिठाकर लेके आता है और उनकी गुप्त बातों को उजागर नहीं करता है। वो बहुत हैरान था, इनका जो डिवोशन था वो देख के ऑथर हैरान था कि बताओ बच्चे कितना इतनी छोटी सी उम्र में इतना सब कुछ सहन कर रहे हैं। एक बार क्विक समरी बता रहा हूं, ध्यान से देखना, स्पीड से देखना, एनर्जी के साथ देखना। बोलो दो लड़के, बोलो दो लड़के, कहाँ के? Verona के। क्या बेचते हैं? जंगली स्ट्रॉबेरीज बेचते हैं, न्यूज़पेपर बेचते हैं, टूरिस्ट को घुमाते हैं। उनकी कौन है? सिस्टर है लूसिया, जो किससे सफर कर रही है? ट्यूबरक्लोसिस ऑफ स्पाइन से। और उनको बड़ा बुरा लगता है, पर फिर भी वो एक साल से नियमित रूप से काम कर रहे हैं, पैसा भेज रहे हैं। नरेटर जब उनका ये सब चीज़ देखता है, नर्स से ये सब बात सुनता है, वो एकदम दंग रह जाता है। उनको चुपचाप से लाता है और उससे जितना बनता है उतनी उनकी मदद करता है। हो गया, हो गया, हो गया। अगले वीडियो में मिलते हैं अपन क्वेश्चन आंसर के साथ।